नमस्कार, NATION24 में आपका स्वागत है। मैं नीरज। बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है और हर पंचायत में प्रत्याशी, प्रतिनिधि और वर्तमान मुखिया जो हैं अपने क्षेत्र का दौरा शुरू कर चुके हैं। लगातार अपने क्षेत्र में जाके जनता से मिल रहे हैं और अपने दावे और वादे पेश कर रहे हैं। NATION24 की टीम भी जो है पूरे बिहार के पूरे पंचायत में दौरा कर रही है और लगातार हर पंचायत में जाके जनता से मिल रही है, वहाँ की समस्या को सुन रही है, कितना काम हुआ है, कितना काम हुआ है, कौन योजना पे काम हुआ, कौन योजना पे काम नहीं हुआ, कितने बिचौलियों ने रास्ता अपनाया, कितने भ्रष्टाचार में संलिप्तता पाई गई, कितने कागजों पे काम हुआ, इन सारी चीज़ों पे ध्यान दे रही है और चर्चा और परिचर्चा कर रही है। इसी क्रम में अभी हम मौजूद हैं सहरी पंचायत में, जिला पटना में पड़ता है, और हमारे साथ मौजूद हैं किरण देवी मुखिया प्रत्याशी के प्रतिनिधि रणवीर कुमार जी। तो आइए अभी हम इनसे बात करते हैं इस पंचायत के बारे में और कैसे कई मुद्दों को लेकर ये जनता के बीच जाएंगे, कैसे विकास कर पाएंगे और कौन-कौन सी योजनाओं पे काम करेंगे और इनका मुद्दा क्या होगा, इन सारी चीज़ों पे भी हम चर्चा और परिचर्चा इनसे करेंगे और जानेंगे इस पंचायत का हाल और बेहाल। NATION24 में आपका स्वागत है।
जी।
कितना विकास हो पाया है इस पंचायत में वर्तमान द्वारा?
अभी तक ला चौदह वार्ड में दस परसेंट विकास हुआ है, नब्बे परसेंट बाकी है। हमारे मुखिया कई हुए, लेकिन जनता को या अपने वार्ड को नहीं देख पाए, चौदह वार्ड को विकास नहीं कर पाए। प्रतिनिधि होने के कारण ये होता है कि वार्ड को विकास करें, चौदह वार्ड के विकास करें, पंचायत को विकास करें, इस स्तर पर हम ले जाएं कि देश हमारा पंचायत को जाने। लेकिन इन लोगों ने अपने आप को घर का विकास किए, अपने परिवार का विकास किए, लेकिन पंचायत का विकास नहीं हुआ। चौदह वार्ड अछूता रह गया विकास। अभी नब्बे परसेंट बाकी है विकास होने के लिए। मैं चाहूँगा कि मैं अपने पंचायत को देश लेवल पर ले जाऊं और जनता को जो सत्य और सत्य, सत्य और असत्य के बीच में सत्य का फैसला हो। मैं यह चाहूँगा कि मेरा चौदह वार्ड ऐसा विकास हो कि इस, इस विकास को देखकर कोई भी देश में कोई पंचायत सीखे। मेरा यही उद्देश्य होगा।
जब आप जनता के बीच जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, तो कैसे कैसे समस्याओं से रूबरू होना पड़ रहा है?
रूबरू तो सब मिलता है, सब अथी है, कहीं कहीं विकास है ही नहीं है। बहुत बात हो रहा है, हम कहे दो महीना बर्दाश्त करो किसी तरह। विकास के लिए तो हम धारा बहावेंगे, अब बतावेंगे क्या होता है विकास।
मैं तो साफ ही कह दिया कि मैं देश लेवल तक ले जाऊंगा पंचायत को। इस पंचायत से सीखेगा लोग, देश के लोग सीखेगा, देश के पंचायत सीखेगा कि हाँ शहरी पंचायत क्या है। मेरा उद्देश्य यही रहेगा।
जनता के बीच जब आप जा रहे हैं तो कौन कौन से मुद्दों को लेकर जा रहे हैं, किस किस योजनाओं पे बात कर रहे हैं?
अभी तक ना चौदह वार्ड में कहीं करीब गली माने सोलिंग तक नहीं हुआ है, ढलैया क्या होगा? विकास इक्कीसवीं युग आ गया, कहाँ आ गया? उसके बाद विकास कहाँ होना चाहिए था, तो नब्बे परसेंट अभी पीछे है। सोचिए क्या विकास हुआ है। तो बहुत उलझन है, बहुत टेढ़ा है, गली नली बहुत बहुत प्रॉब्लम है। पानी जो है रहता है रोड पर गिर रहा है, इसलिए उलझन बहुत है। किसी तरह हम लोग चलते हैं, व्यवस्था कर रहे हैं, सबको सम्मान दे रहे हैं और उद्देश्य बता रहे हैं कि समय आवेगा हम कर देंगे सब कुछ, चिंता मत करो, दो महीना बर्दाश्त करो।
आ, इस पंचायत में इंदिरा आवास सब मिला है लोगों को?
मिला है, ज़रूर मिला है, लेकिन यहाँ के लोग जाने, बी डी ओ साहब जाने, एस डी ओ साहब जाने कि इसकी कार्रवाई की की है, जांच किया हुआ है, कितना होना चाहिए था कितना हुआ है, शेड्यूल से होना चाहिए था, होना है दो के एक बार कूद के आ गया तेरह वाला, तो इसलिए व्यवस्था की व्यवस्था व्यवस्था अच्छी नहीं है।
शौचालय की क्या स्थिति है?
शौचालय के माने कुछ नहीं, जीरो है। शौचालय तो लगभग यहाँ के लोग नाइन्टी परसेंट सब अपने बनेले हैं, अपने गांव में, अपने घर पर। दस परसेंट नहीं अछूता होंगे बेचारे जो चाहते हैं कि सरकारी योजना के लाभ लें, लेकिन नहीं मिल पाया।
वर्तमान वर्तमान में मनरेगा एक ऐसा योजना है जिसमें गरीबों को जो है उसमें मिनिमम दर पे मिनिमम दर पे जो है आपको रोज़गार देना है। तो आपके पंचायत में कितने लोगों को मनरेगा के तहत रोज़गार मिला जो आपको जानकारी में है, या आप जब जा रहे हैं तो कितने काम आपको दिखता है मनरेगा?
कहीं नहीं, जीरो, कहीं नहीं। कुछ कामों किया होगा मनरेगा से तो ये अपना जेसीबी से काम किए होंगे, कहीं ना कहीं भी आदमी काम नहीं किया है,
कहीं भी काम नहीं हुआ है,
नहीं हुआ है।
क्या संदेश देना चाहेंगे जनता को चुनाव को लेकर और अपने लिए?
मैं अपने देश और प्रदेश की जनता को यही चाहता हूँ, सबको शुभकामनाएं आने वाले पंचायत को जो हो रहा है वो सबको शुभकामनाएं अच्छी हो और सबके अच्छा दिन आए। और कोई भी अगर मुखिया बनाते हैं तो अच्छे अपने पूरे देश में मैं कहना चाहता हूँ कि ऐसा प्रतिनिधि बनाइए जिससे आपकी विकास की धारा हो, ये नहीं कि अपने आप को कुल्हे लूटे। कमाता तो सबको है, दस परसेंट कमाए और नब्बे परसेंट काम करे तो ही विकास हो सकता है। अगर नब्बे परसेंट अपने कमाएगा और दस परसेंट विकास होगा तो कभी विकास नहीं हो सकता है।
तो हमारे साथ प्रतिनिधि रणवीर कुमार सिंह उर्फ रणवीर कुमार सिंह जी हैं, जो कि इस पंचायत से मुख्य प्रतिनिधि के तौर पे कार्य कर रहे हैं, दौरा कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, समझ रहे हैं कितना विकास हुआ है, कितना विकास नहीं हुआ है, और अपने बातों, अपने दावे को भी पेश कर रहे हैं जनता के सामने। जनता से आग्रह कर रहे हैं कि इस बार जिताइए मुझे, और यदि मैं इस बार जीत के आता हूं तो विकास की जो नई बयार है वो मैं बहाऊंगा, और इस पंचायत में कितना विकास होना चाहिए, कितना विकास हुआ है और मैं कितना विकास करूंगा, ये सारे चीज़ें आपको स्पष्ट तौर से दिखेगा और लोगों को समझ में आएगा कि विकास की नई बहार, विकास की नई गाथा जो है इस पंचायत में लिखी जा चुकी है। आप देख रहे हैं NATION24. नमस्कार।